इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं वुमेंस का जो आज का सेकंड मैच होगा इंडिया वर्सेस बारबाडोस के बीच, इसके बारे में। सो दोस्तों पहला मैच मैक्सिमम यूजर्स के लिए अल्ट्रा क्लीन स्वीप जा मतलब जा रहा होगा, क्योंकि देखिए ताइला मैकग्रा ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया और जो टीम मैंने आपको दी उसी टीम से आप लोग देख सकते हो जो मेरा इन्वेस्टमेंट था एक लाख छियानवे हज़ार का, और जो मेरी अभी अप्रॉक्स विनिंग आ रही है वो आ रही है तीन लाख रुपए की समथिंग। और जबकि अभी तो हमारी वीसी जेस जोनासन का आना बाकी है, वो बॉलिंग करेगी और मैं दो तीन पॉइंटों से पीछे हूँ। एलिसा हेली ने जो चार रन बनाए उनके मतलब उसके बेस पे जैसे ही जो जोनासन विकेट लेगी, मुनीब अली ने दस बारह रन बनाए, तो यही अमाउंट पाँच लाख के समथिंग हो जाएगा, क्योंकि मैं दो तीन ओपोनेंट से पीछे हूँ जिनके पास ये चेंजेस है। और इस मैच में जो इंडिया वर्सेस बारबाडोस का, ये भी काफ़ी अच्छा मैच है। इसमें भी आपको देखिए गेम को समझना है। मैंने आपको उस वीडियो में भी बोला था कि भाई जिस बंदे ने टॉस के अकॉर्डिंग टीम रेडी कर ली ना, उसको कोई हरा नहीं सकता है। वो एक दो बार मैच हारेगा, बाकी मैक्सिमम टाइम विन करेगा ही। टॉस की कंडीशन के बेस पे जो टीम रेडी करता है वो। अब टॉस की कंडीशन थी भाई ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रही थी, इसीलिए कैप्टन किसको बनाया, ताइला मैकग्रा को। और अगर बॉलिंग करती तो सिंपल था, था कि भाई मेरा जो कैप्टन था वो जोनासन रहती और वीसी में डायरेक्टली हेली को बना देता। तो वही चीज़ है ना। चलिए अब इस मैच को ध्यान से देखना, वीडियो को, बहुत इंपॉर्टेंट मैच है और बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने के साथ साथ ये वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं वीडियो को। बाकी उससे पहले जो भी यूजर ऐसे हैं जिन्होंने पहला, दूसरा और तीसरा लाइक और comment किया, उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि वो फ्री में सौ सौ रुपये विन कर गए हैं। आने वाली वीडियोस में भी इसी तरीके के गिव अवेज रहेंगे, तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर कर ले। उसके अलावा दोस्तों जो यूजर ऐसे हैं जिन्होंने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना। रीज़न क्या है, फाइनल जो टीम होगी ना वो टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। आप ही की तरह बहुत सारे लोग ऑलरेडी यहाँ पे जुड़े हुए हैं, सो याद रखना जो भी यूजर वीडियो को देख रहा है डिस्क्रिप्शन के लिंक से टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि फाइनल टीम वहीं मिलेगी। ठीक है। सो गाइस दसवां मैच होगा। आप पहला पॉइंट ये ध्यान दो, कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, इंडियन टीम स्ट्रॉन्ग है या बारबाडोस की टीम स्ट्रॉन्ग है। ऑब्वियसली बात है भाई, इंडियन टीम स्ट्रॉन्ग है और वो आराम से मैच जीतेगी। लेकिन एक कंडीशन ये है कि इंडिया बैटिंग करती है और एक है इंडिया बॉलिंग करती है। अब जब इंडियन टीम बैटिंग करेगी ना तो मिनिमम आपके तीन बैट्समैन होने ही चाहिए, और अगर बॉलिंग करती है तो मिनिमम आपके चार बॉलर्स वहाँ से होने चाहिए। मैं आपको समझाऊंगा, आप देखते जाइए पहले चीज़ें, अगर आप ध्यान मतलब सही लेवल में समझोगे तो शायद आपको मेरी टीम की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप अपने हिसाब से भी टीम रेडी कर लोगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं हेड टू हेड की। 18 मैचेस हुए हैं जिसमें बारबाडोस ने 8 मैच जीते और इंडियन टीम ने 10 मैच जीते, ठीक है। लेकिन ये जो बारबाडोस की टीम है ना, इसमें पहले बहुत तगड़ी प्लेयर्स थी। शेफान, आपको पता होगा स्टेफनी टेलर जैसी प्लेयर, और उसके अलावा अनीशा मोहम्मद जो बॉलर है वेस्टर्न, मतलब बारबाडोस का आप ये मान के चलिए पहले जो इन जो भी वेस्ट इंडीज़ की मेन मेन प्लेयर्स थी ना, वो पहले खेलती थी, लेकिन अभी उतनी स्ट्रॉन्ग ये है ही नहीं। इनके पास केवल दो प्लेयर है, जिसमें भी डोटिन तो डोटिन तो खेलेगी नहीं, ठीक है, रिटायर हो गई है वो। अब एक प्लेयर बच रही है, वो है हेली मैथ्यूज, और एक दो इनके बॉलर है, कॉनेल और शकीरा सलमान, वो इतने इफेक्टिव फॉर्म में है नहीं। कॉनेल तो फिर भी थोड़ी बहुत है, बस शकीरा सलमान तो आपको मालूम है लास्ट के जितने भी मैचेस खेले उस बहुत ही गंदा परफॉर्मेंस रहा है। तो एक दो प्लेयरों के ऊपर तो कोई टीम को हम ये कह नहीं सकते ना कि भाई वो स्ट्रॉन्ग टीम है, इसीलिए मैंने इंडियन टीम की विक्ट्री पहले ही मान ली है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ इंडियन टीम की प्लेइंग इलेवन की, तो शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना दोनों प्लेयर ओपनिंग करेंगी। अब बस मुझे इंडियन टीम की एक जो हरकत है ना वो काफ़ी गंदी लगती है, क्योंकि फैंटेसी यूजर्स के लिए वो बहुत गलत है। हालांकि देखिए इंडियन टीम विन करे वो चीज़ चलती है, लेकिन जो फैंटेसी खेलते हैं उनको चाहिए एक सही लेवल वाला गेम। अब शेफाली वर्मा को बॉलिंग देना, जबकि दीप्ति शर्मा हो मतलब पूरी है और दो ओवर बचे हुए हैं और मेनली दीप्ति शर्मा डेथ में आती है, उनको ना देके शेफाली को देना, वो चीज़ मुझे काफ़ी खली थी, क्योंकि वो हमारे लिए नुकसानदेह हो सकती है। हालांकि इंडियन टीम विन कर रही है उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन फैंटेसी यूजर्स के लिए वो काफ़ी गलत है, ठीक है। उसके बाद वन डाउन आएंगी मैगना। मैगना भी काफ़ी अच्छी प्लेयर है और स्पेशली तब ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी जब इंडियन टीम बैटिंग करेगी। उसके बाद आएंगे जेमिमा रोड्रिगस, ये भी वही सेम मैगना का जो हाल है बैटिंग करने पर इंडिया की, और ये तो ज़रूर इंपॉर्टेंट है। ये तो मतलब देखिए एक बार के लिए जो एस मेघना ये अगर बॉलिंग भी करती है ना तो भी इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि वन डाउन आ, आ जाएगी ना ये, और आते ही ये हिटिंग भी करेगी, गेम को खेलेगी भी सही तरीके से। क्योंकि जैसे मान लीजिए बारबाडोस ने एक सौ तीस, एक सौ चालीस भी बना दिए कैसे भी करके, तो भी इसकी बैटिंग आ ही जाएगी, क्योंकि एक विकेट तो जाएगा ही जाएगा। तो ये केवल ये दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, बैटिंग पे भी बॉलिंग पे भी, लेकिन जेमिमा रोड्रिगस केवल बैटिंग पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद हरमनप्रीत कौर है। हरमनप्रीत कौर को देखिए अगर आप ड्रॉप कर सकते हो ना तो कर देना। क्यों कर सकते हो और क्यों मैं आपको बोल रहा हूँ, लेकिन आप करना कब, जब इंडियन टीम बॉलिंग करें। क्योंकि लास्ट मैच में आपने देखा होगा पाकिस्तान के अगेंस्ट जो मैच था, बैटिंग तो इनकी आनी है नहीं, कमज़ोर टीम है सामने, बॉलिंग के चांसेस है एक से दो ओवर, जस्ट एक से दो ओवर, और उसमें भी अगर आप देखोगे ना मेन बॉलर खेल रहे हैं और शेफाली जैसी खेले करेंगी बॉलिंग तो फिर तो बॉलिंग ही नहीं कर सकती है। और उन एक दो ओवर में अगर इनको विकेट नहीं मिला तो जो लोगों की कैप्टन है ना वो आपकी टीम में है नहीं, उसके पॉइंट रहेंगे चार और वो आपके पास है नहीं, और आपके कैप्टन थोड़े डिफरेंट कर देना, वहाँ पे आपकी जो विनिंग होगी वो काफ़ी अच्छी होगी। उसके बाद यहाँ पे यास्तिका भाटिया है, दीप्ति शर्मा, राधा यादव, स्नेहा राणा और मेघना सिंह, और इसके अलावा रेणुका सिंह। ये इंडियन टीम की प्लेइंग इलेवन है। इसमें अगर आप इंपॉर्टेंट प्लेयर देखोगे, वैसे सारे इंपॉर्टेंट है, बट फिर भी जिनको आप ड्रॉप नहीं कर सकते उसमें रेणुका सिंह है, मेघना सिंह भी, स्नेहा राणा, राधा यादव जो अभी लास्ट मैच में डेथ में आई, दीप्ति भी है, यास्तिक तो उतनी इंपॉर्टेंट रहेगी नहीं। छः सात प्लेयर इंपॉर्टेंट है यहाँ से, शेफाली, स्मृति और पांच इनके जो मेन बॉलर्स हैं वो। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ ओपनिंग बॉलिंग अगर आप लोग देखोगे तो रेणुका और मेघना डेथ में, आप देखिए डेथ में यही आती है रेणुका और दीप्ति, लेकिन मेनली क्या है, अब क्योंकि कमज़ोर टीम है तो इंडियन टीम थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर सकती है, तो मे भी हो सकता है कोई अदर प्लेयर भी आ जाए रेणुका के साथ, या जैसे कल सॉरी कल नहीं परसों जो मैच था इंडिया पाकिस्तान का, उसमें ना रेणुका आई थी ना दीप्ति आई थी। कौन आए थे डेथ में? शेफाली और राधा यादव। और राधा का तो मुझे बिल्कुल ही मतलब अफसोस था कि यार वो तो आ ही नहीं सकती है, कम से कम एटलीस्ट स्पिन बॉलर। वही बात है ना, जैसे रोहित शर्मा की कैप्टनसी में इंडिया जीत जाती है चाहे कैसे भी जीते, वही हाल यहाँ पे है, ठीक है, ये जीत जाएगी। अब अभी आपको रोहित शर्मा का भी मालूम होगा भाई रवि बिश्नोई से कौन ओवर करवाता है डेथ में, लेकिन भाई ये सब सामने पता हो विनिंग होगी तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलिए बेंच के कुछ प्लेयर से चांसेस थोड़े रहे रहे खेलने के, बाकी खेलेंगे तो बता ही दूंगा मैं। बारबाडोस की साइड से देनेद्रा डॉटिन नहीं खेलेंगी, सॉरी। सो गाइस डॉटिन खेलेगी, रिटायरमेंट होगा, लेकिन ये वाला मैच खेलेगी, वो रिटायर होगी, मतलब हुई नहीं है, उन्होंने बोला है रिटायरमेंट का, और मुझे लगा भाई हो गई होगी, है ना, तो मैं तो लेने वाला नहीं था, अभी थोड़ा न्यूज़ देखा सही तरीके से तो पता लगा, ठीक है। और यही रीज़न है डॉटिन को खिलाया अभी टीम ने, जो मतलब मुझे स्टेट्स देते हैं, मतलब ये मैं नहीं बनाता हूँ, ठीक है, ये कोई दूसरा बंदा है जिसको मैंने हायर कर रखा है, वो बनाता है, ठीक है। चलिए देनेद्रा डॉटिन ओपनिंग करेंगे हेली मैथ्यूज के साथ, और उसके बाद वन डाउन आएंगी के नाइट, और उसके बाद भी के नाइट है, लेकिन एक विकेट कीपर एक नॉर्मल बैट्समैन है, और फिर आलिया अलाइनी है और टी होल्डर है, एलिसा स्कैंटेलबुरी है, शकेरा सलमान है, शेमिलिया कोनेल है, के इलियट है और एस ब्रूस है। अब यहाँ से अगर आप इंपॉर्टेंट देखोगे ना तो डोटिन खेल रही तो भाई ऑब्वियसली बात इंपॉर्टेंट होगी होगी वो, है ना। और फिर दूसरा हेली मैथ्यूज है, ठीक है, दो प्लेयर तो ये फिक्स है जो इंपॉर्टेंट है ही। तीसरा प्लेयर की मैं बात करता हूँ, इनका जो विकेट कीपर है ना के नाइट, बहुत अच्छी प्लेयर है, बहुत गजब प्लेयर है, और मेनली ये जानी जाती है स्लो इनिंग के कारण, क्योंकि ये धीरे धीरे खेल के बहुत अच्छा स्कोर कर देती है। और उसके अलावा ये जैसे स्टंपिंग और कैचेस के मौके आते तो वो भी नहीं छोड़ती है। लास्ट मैच में इनके ये ड्रीम टीम में थी, आप तो ये देख लो, ठीक है। और रन कितने बनाए थे? केवल नौ रन, और ड्रीम टीम में थी। क्यों थी? क्योंकि इन्होंने स्टंपिंग की थी एक। उसके बाद आलिया हो गई और सारे हो गई। वैसे तो इम्पोर्टेंट की बात कर रहा था मैं, ठीक है। चौथा प्लेयर रहेंगी आपके शमीलिया कोनेल और पांचवी रहेंगी सेलमैन। ये पांच प्लेयर यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ब्रूस भी है, बट ब्रूस का मेन यही है कि पावर प्ले में आएगी और पावर प्ले में शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना दोनों खेलेंगे, आपको पता ही है क्या धोने वाली है इनको, तो वो रीज़न है। बाकी हाँ, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, मंदाना को ड्रॉप करने का रिस्क लो और इसको पिक कर लो, क्योंकि देखिए सिंपल सा है, अगर आप दोनों प्लेयर को ले रहे हो ओपनिंग से तो फिर जो बॉलिंग करेंगे ना उनको मत लो। लॉजिक के बेस पे टीम बनाओगे तो नहीं लेना है। और हाँ, इसको ले रहे हो तो मंदाना को मत लो, सिंपल है, ठीक है। उसके बाद शानिका ब्रूस कोनेल ओपनिंग और डेथ में आलिया अलाइना और धनेद्रा डोटिन। और ये जो है ना शेमिलिया कोनेल, इनके पैलेस में ओपनिंग के अंदर अदर प्लेयर भी आ सकती है, जैसे लास्ट मैच में थी, नहीं सॉरी शमिलिया ही आएगी, सॉरी मतलब वो शकीरा सलमान का था डेथ में, डेथ में डोटिन के पैलेस में शकीरा सलमान भी आ सकती है, ठीक है। और बेंच में जैसे दो प्लेयर है और दोनों ही उतनी इफेक्टिव है नहीं, तो इंडियन टीम ऑलमोस्ट विन करेगी। अब मैं आपको मेरी टीम दिखाता हूँ, यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने बता दिए, वहाँ से भी आपको पता लगे। आप डेमो टीम की तरफ चलते, बट उससे पहले मैं रिमाइंड करवा दूँ कि यार जो भी अभी तक भी ऐसे यूजर्स हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हो ना किया हो, मर्जी आपकी, चलो, लेकिन टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम वहीं मिलेगी तो ज्वाइन कर ही लेना, ठीक है। टीम की बात है तो वो देख लो। सो गाइज अभी आप देख सकते हो वही इन्वेस्टमेंट का रिटर्न अमाउंट कितना हो गया, तीन तैंतीस, ठीक है। तो ये एक छोटा सा पर्सनल सजेशन है, ट्राई कर सकते हो, मर्जी आपकी है। Fantafeat जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, League11 का भी है, दोनों एप्लीकेशंस पे काफ़ी अच्छी आपकी विनिंग आ सकती है। बाकी ट्राई करना नहीं करना मर्जी आपकी है, ठीक है। और मैं भी मेरा इन्वेस्टमेंट मेजरली होता भी यहीं पे है, अगर आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और वैलेट अमाउंट भी आपकी स्क्रीन के सामने। चलिए मैं टीम की बात कर रहा था तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैं इस मैच के लिए यूज करने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो टीम होगी केवल डेमो टीम है, फाइनल नहीं है, जैसा मैंने आपको रिमाइंड करवा दिया दो तीन बार, एक बार फिर बोल देता हूँ, फाइनल टेलीग्राम पे मिलेगी, ये जस्ट आपको डेमो टीम में शो कर रहा हूँ। सबसे पहले ऑलराउंडर सेक्शन में हेली मैथ्यूज को पिक करना है, दीप्ति शर्मा को, स्नेह राणा को, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में आपको आना है, बॉलिंग में इंडियन टीम से जो भी मतलब बॉलर्स है सबको आपको पिक कर लेना है, ठीक है। तीन प्लेयर तो ये हो गई, और बाकी जैसे गायकवाड़ जैसे प्लेयर खेलती है तो बात अलग है। बैटिंग में मंदाना और शेफाली वर्मा दो ये फिक्स कर लो। विकेट कीपर में केशिया नाइट, बैटिंग में फिर आपको डोटिन को कर लेना है। और ऑलराउंडर सेक्शन से अब देखिए, अब एक प्लेयर आपके ऊपर डिपेंड है आप किसके साथ जाना चाहोगे, क्योंकि एक तो इनके पास बॉलिंग सेक्शन में जब आप आओगे तो आलिया अलाइना है जो पाँचवें नंबर पे आपको बैटिंग भी देगी और डेथ के ओवर्स में बॉलिंग भी देगी, लेकिन बॉलिंग से उतना आप मतलब एक्सपेक्टेशन मत करना कि विकेट लेगी, हाँ, लेकिन बैटिंग से आपको कुछ पॉइंट्स दे सकती है। तो एक तो ये प्लेयर है, दूसरा आपके पास ऑप्शन देखोगे जो इनका मेन बॉलर है शकीरा सलमान, और मेनली डेथ में आएगा, और डेथ भी नहीं ना तो मिडल में आएगा। और मिडल ओवर्स में अगर आप देखोगे तो एस मैगना है, जेमीमा, स्पेशली जेमीमा जैसी प्लेयर है। और फिर जैसे मान के चलिए टॉप ऑर्डर चलता है तो फिर वो ये क्योंकि मिड में आएगी तो वो चाहेंगी कि जैसे भी मान के चलिए मंदाना फोर्टी पे है, वो फिफ्टी करना चाहेंगी, तो वहाँ पे मतलब कुछ चांसेस बन जाते हैं मिड में इनके विकेट के। तो ये भी एक अदर गुड ऑप्शन है, बट ये रिस्की इसलिए क्योंकि अगर इनको विकेट नहीं मिला तो कुछ पॉइंटों से आपकी लीग जो भी होगी वो हार जाओगे, तो ये रीज़न है, इसलिए मैं थोड़ा सा सेफ जा रहा हूँ। और वो होगा आलिया अलाइना, क्योंकि ये डेथ में भी आएंगी और ये आपको बैटिंग भी दे देगी, दस बारह रन भी बनाए तो काफ़ी है। इसमें जो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बात है, ये मेरे टॉस के ऊपर डिपेंड होंगे। हालांकि अभी कैप्टन स्मृति मंधाना है और वाइस कैप्टन शेफाली वर्मा है।
ठीक है? Captain Smriti Mandhana, vice captain Shafali Verma और जो चेंजेस वगैरह होंगे सेम टीम Dream11 की है बट मेरा इन्वेस्टमेंट जो होता है वो मेजरली League11 Fantafeat पे ही होता है। मैंने अभी आपको प्रूफ भी दिखा दिया। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।